हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आप सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। और मैं नहा धो के रेडी हो गई हूँ और मेरा हाउस क्लीनिंग भी हो गया, झाड़ू पोछा का सारा काम हो गया है। अब मैं जा रही हूँ, मैं भी तैयार हो गई हूँ, नहा लिया हूँ और आज मैं ऑरेंज कलर की साड़ी वेयर किया हूँ, देख सकते हो। मैं दिखाने की कोशिश करूँगी, देखिए ये वाली साड़ी हमने वेयर किया है। और बस मैं जा रही हूँ पूजा करने के लिए। पूजा करने के बाद फिर दोनों को मैं ब्रश करवाऊँगी, Aditya और Ajay को, फिर मैं स्कूल के लिए तैयार करवाऊँगी। तो जा रही हूँ, जल्दी जल्दी पूजा ख़त्म कर लेती हूँ। और मैं कैसी लग रही हूँ ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कमेंट बताइएगा। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन की घंटी होती है उसको ज़रूर प्रेस करें, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो जा रही हूँ, लेट हो रहा है, जल्दी से मैं पूजा कर लेती हूँ, फिर Aditya और Ajay को दोनों को जगाऊंगी। अभी देख सकते हो अभी सोया हुआ है, दिख रहा होगा यहाँ से थोड़ा हल्का हल्का। तो मैं जा रही हूँ, अभी पूजा ख़त्म कर लेती हूँ, फिर आप सबसे मिलती हूँ। और प्लीज़ चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलती हूँ और वीडियो में कंटिन्यू रहिए और पूजा ख़त्म करने के बाद आप सभी से मिलती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं पूजा के थाली लगा लेती हूँ। तो यहाँ पर हमारा पूजा के थाली तैयार हो गया है और थोड़ा सा मुझे मिश्री की ज़रूरत रहेगी तो मैं प्रसाद ले लेती हूँ। मैं प्रसाद में मूंगफली और मिश्री से ही मैं पूजा करती हूँ, प्रसाद चढ़ाती हूँ दो चीज़ का और बस। और मेरा पूजा का थाली तैयार हो जाएगा। हमारा प्रसाद भी लग गया है और कच्चा चावल, अक्षत, सिंदूर, कुमकुम सब कुछ हो गया है। बस मैं दीपक जला लेती हूँ, फिर मैं माँ की पूजा करूँगी, फिर मेरा पूजे की थाली का प्लेट तैयार हो जाएगा। इधर मैं सूर्य भगवान को अर्घ देने के लिए, जल चढ़ाने के लिए इसमें मैं कच्चा चावल, प्रसाद और फूल सब कुछ चढ़ा देती हूँ, चंदन कुमकुम सब कुछ। फिर मैं पूजा करने लगूँगी। लेके पूजा की थाली ज्योति मन की जगाली, तेरी आरती उतारू भोली माँ, ओ माँ, ओ माँ। लेके पूजा की थाली ज्योति मन की जगाली, तेरी आरती उतारू भोली माँ। तू जो दे दे सहारा, सुख जीवन का सारा, तेरी चरणों पे बारू भोले माँ, ओ माँ, ओ माँ।
रहे जब तक ये प्राण करूँ तेरा ही ध्यान, नाम तेरा पुकारू भोली माँ। तू जो दे दे सहारा, सुख जीवन का सारा, तेरे चरणों पे वारू भोली माँ। ओ माँ ओ माँ। लेके पूजा की थाली ज्योति मन की जगली, तेरी आरती उतर भोली माँ। ओ माँ ओ माँ। ज़ोर से बोलो जय माता दी। आप सब भी आरती ले लीजिए, हमारा पूजा खत्म हो गया।
तो मेरा ये पूजा ख़त्म हो गया है। अब मैं जा रही हूँ Aditya और Ajay को जगाने के लिए। और देखिए यहाँ पे लगता है सिंदूर लग गया है। तो चलिए Aditya और Ajay को क्लास के लिए मैं तैयार कर देती हूँ। उसके बाद मैं आप सभी से मिलती हूँ, नहीं तो फिर इसको क्लास के लिए लेट हो जाएगा।
तो यहाँ पे देख लीजिए मैं दोनों को, Aditya और Ajay को, अभी Aditya जो है नींद में ही है, फिर भी आरती ले लिया है, उसको मैं बोली हूँ आरती लेने के लिए तो फिर इसको मैं टीका भी लगा दिया हूँ और ब्रश कर लेगा, फिर मैं प्रसाद दूँगी और फिर Ajay को मैं जगा रही हूँ। Ajay भी बहुत नींद में है और इसको भी आरती ले, दे देती हूँ और फिर इसको भी टीका लगा दूँगी और फिर ब्रश कर लेगा, फिर दोनों को मैं प्रसाद दूँगी। तो तो यहाँ पर देखिए मैं फ्रंट कैमरा से मैं वीडियो कर रही हूँ तो हर चीज़ उल्टा लग रहा होगा, मगर मैं सीधे हाथ से मैं आरती गाई हूँ, सीधे हाथ से ही मैं आरती भी दे रही हूँ बच्चे को।
तो मैं पूजा ख़त्म कर लिया हूँ और Aditya और Ajay का आरती भी दे दिया हूँ और यहाँ पर लगता है सिंदूर लगा है, लाल लग रहा है। ये हाथ से मैं पूजा किया हूँ तो हो सकता है फोरहेड में छू लिया हूँ तो यहाँ पे लग गया है। तो चलिए आगे का काम करते हैं, फिर मैं आप सभी से मिलती हूँ Aditya और Ajay को फ्रेश करवाने के बाद।
तो यहाँ पे देख सकते हो Aditya अभी फिर से लेट गया बिस्तर पे, मगर इसको मैं ब्रश करके मैं दे देती हूँ कोलगेट, फिर वो दांत रगड़ लेगा और अपने से Aditya जो है धो लेता है। और Ajay अभी छोटा है तो Ajay को मुंह में ठूस के ब्रश करवाना पड़ता है, थोड़ा ज़्यादा ही हुए है, अगर खुद से ब्रश करेगा तो थोड़ा सा इधर से इधर मार लेगा, बाकी फिर जाके कुल्ला कर लेता है, तो इसको मुझे करवाना पड़ता है। और देख सकते हो अभी भी आँख बंद कर कर के ही ब्रश करवा रहा है। फिर मैं दोनों को नहलाऊंगी, फिर दोनों फ्रेश हो जाएगा।
तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे ब्रश वगैरह करवा दिया हूँ, नहा उहा के फ्रेश हो गया यहाँ पे। फिर मैं स्कूल के लिए तैयार कर देती हूँ, यूनिफॉर्म वगैरह पहना देती हूँ। और यहाँ पे देखिए स्कूल यूनिफॉर्म में पहना के फिर बैठाती हूँ दोनों को और सर में थोड़ा तेल दे देती हूँ ताकि उसको और ज़्यादा फ्रेशनेस लगे और इसका नींद भी टूट जाए। तो देख सकते हो फिर यहाँ स्कूल का टाइम भी हो रहा है, आठ बज गया है और आठ बज के पंद्रह मिनट, पंद्रह बीस मिनट में स्कूल स्टार्ट हो जाता है क्लास। तो फिर Aditya को कुछ नाश्ता वास्ता करवा के फिर मैं क्लास के लिए इसको बैठाऊंगी। इधर देख सकते हो Aditya को तैयार कर दिया हूँ, इधर Ajay को तैयार करना है तो Ajay भी देख सकते हो ये भी तैयार हो गया है, इसको भी तैयार कर दिया हूँ। अभी इसको भी थोड़ा सा सर में तेल लगा देती हूँ। इस तरह से बच्चे को तैयार करके बैठाते हैं पढ़ाने के लिए तो थोड़ा उसे लगता है कि मैं स्कूल में बैठा हुआ हूँ, और नहीं तो बस लेट गया, सो गया, उल्टा पुल्टा होके पढ़ता है। और स्कूल से ही पी पीटीएम में बोला गया है कि बच्चे को स्कूल यूनिफॉर्म में ही बैठा कर बैठाएं। तो यहाँ पे देखिए Aditya और Ajay दोनों तैयार हो गया है, दोनों नहा धो के ब्रश करके सब कुछ रेडी हो गया, यूनिफॉर्म वगैरह पहन वहन के। तो बस यहाँ पे दोनों को एक एक एप्पल काट के दे देती हूँ, तब तक वो नाश्ता करेगा, फिर मैं कुछ इन दोनों को बना के दे दूँगी। तो यहाँ पे देख सकते हो एप्पल भी मैं काट रही हूँ। और यहाँ पर एक बात पे मुझे हंसी आई थी। और देख सकते हो यहाँ पर फिर मैं दोनों को नाश्ता वास्ता करवाने के बाद कुछ बनाई थी, तो उसके बाद किचन में कुछ बर्तन हो गए थे, सब लोग चाय वाय पी लिए थे। फिर यहाँ पर मैं सोची चलो हाथ लगे लगे धो लेते हैं, नहीं तो फिर बर्तन इकट्ठा हो जाता है। तो मैं जल्दी जल्दी बर्तन उर्तन धो लेती हूँ। और आप सब कैसे हो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आप सभी की सपोर्ट की ज़रूरत है तो प्लीज़ ऐसे ही सपोर्ट बनाते रहिए। और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन की घंटी होती है उसको ज़रूर प्रेस करें, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो यहाँ पर देख सकते हो मैं सभी बर्तन को मैं धो लेती हूँ। और आज मेरे दादी का तेरहवीं है, यानी आज जो है पीपल में पानी पड़ा है, पीपल में पानी पड़ा है। तो बस आज जो है पूरे तेरह दिन हो गया है। और हम बिहार में ना, बिहार में ऐसे ही होता है, किसी का भी निधन होता है तो बस तेरह दिन तक काम चलते रहता है। तेरह दिन के बाद फिर हो जाता सारा काम ख़त्म। और हम सब में ना जो बोलते हैं ना कि कहीं पे जाके गए, गया जाके पिंडदान करना या कुछ भी करना, ऐसे हम सब में नहीं होता है। डायरेक्ट तेरह दिन तक हम सब में पिंड पर आता है, पंडित जी जाके मतलब पूजा करवाते हैं।
तो तेरह दिन तक पिंड पर आता है, उसके बाद ब्रह्म जौनार होता है, ब्रह्म भोज हम सब में बोलते हैं। तो बारह दिन का ब्रह्म भोज होता है, तेरह दिन का पीपल में पानी पड़ता है, फिर काम समाप्त हो जाती है। तो आज मेरी दादी का तेरहवीं है, पीपल में पानी आज पड़ा है और जब पीपल में पानी पड़ता है तो दाल, चावल, सब्ज़ी सब सब लोगों को खिलाते पूरे गाँव को और जिस दिन ब्रह्म भोज होता है उस दिन पूड़ी, सब्ज़ी, जलेबी, रसगुल्ला ये सारी चीज़ें करते हैं और पूरे गाँव को खिलाते हैं। तो इस तरह से है और मैं तो नहीं जा पाई हूँ, इसका कारण भी मैं बताऊँगी और बस देख सकते हो और यहाँ पे मेरा सारा बर्तन उर्तन धुल गया है और यहाँ पर मैं गैस स्टोव भी साफ़ कर लेती हूँ और गाड़ी नहीं मिलने के कारण थोड़ा सा दिक्कत हो गई थी, ट्रेन नहीं मिल रहा था और मिल भी रहा था तो बहुत महँगा मिल रहा था, इस वजह से नहीं जा पाई हूँ और प्लस ऊपर से कोरोना वायरस था। और ऐसा कुछ नहीं है कि मेरे घर वाले पूछते नहीं हैं, मेरे घर वाले तो बहुत बोल रहे थे कि आती क्यों नहीं है, आती, ये सब तो ज़िद्दी कर रहे थे कि बेटी आ जाओ आ जाओ, मगर फिर मैं ही नहीं गई हूँ तो मेरे घर वालों को कुछ मेरे मेरे घर वालों की तरफ़ से मेरे कुछ टेन अथी नहीं है, कोई शिकायत नहीं है कि मुझे नहीं बुलाए, मुझे नहीं बुलाए, वो सब बुला ही रहे थे मगर मैं नहीं जा पाई। और सच में यार बहुत याद आ रही थी, बहुत याद आ रही थी, रो रो के तो मेरा हालत ख़राब हो गया। तो सब लोग गांव पहुंच गए हैं, सिर्फ मैं गांव नहीं पहुंच पाई हूँ बस। और सोच सकते हो कि सब लोग अगर गांव पहुंच जाएं और अकेले ना जाओ तो फिर दिल पे कैसा गुजरता है। तो बहुत मतलब रोना आ रहा था। दो दिन तो बहुत टेंशन में थी, हद से ज़्यादा टेंशन था, ताकि मैं कुछ भी नहीं कर पा रही थी, सिर्फ सोच में ही पड़ी हुई थी कि सब लोग जा रहे हैं, मैं नहीं जा पा रही हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे कपड़ा उपड़ा धुल गया है। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी प्रेस कर लें। तो ये ब्लॉग यहीं तक थी, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय, thank you.